2024 में एक बार फिर PM Modi को प्रचंड बहुमत के साथ वापसी करता देख Rahul Gandhi के पसीने छूटने लगे हैं। Rahul Gandhi समझ गए हैं कि इस बार भी बाजी हाथ से निकल गई है। यही वजह है कि अपनी हार देख Rahul Gandhi तिलमिला गए हैं। लोकसभा चुनाव से पहले विपक्ष एक बार फिर अपने ही बिछाए जाल में फंस गया है। विपक्षी दल अपनी ही गलती की वजह से आज अपना अस्तित्व बचाते फिर रहे हैं। एक तरफ जहां PM Modi जैसे मजबूत नेता हैं जिनकी धमक विदेशों में भी सुनाई देती है, वहीं दूसरी तरफ परिवारवाद से ग्रसित वो नेता हैं जिनकी अपनी पार्टी में भी नहीं चलती है। उनकी पार्टी के नेता उन्हें ही खरी खोटी सुनाकर पार्टी से इस्तीफा दे देते हैं। विपक्षी दल सिर्फ अपने परिवार को आगे बढ़ाने में लगे रहते हैं। ऐसे में जब PM Modi देश को अपना परिवार कहते हैं तो इन्हें तकलीफ होती है। इनमें Rahul Gandhi भी शामिल हैं, लेकिन इस बार PM Modi और BJP ने विपक्ष को ऐसा फंसाया है कि Rahul Gandhi भी बेचैन हो गए हैं। कैसे Rahul Gandhi की उड़ गई है नींद, बताते हैं आपको इस रिपोर्ट में। दरअसल आगामी लोकसभा चुनाव से पहले BJP ने मैं हूं Modi Ka Parivaar कैंपेन शुरू किया है। इस अभियान के तहत BJP नेताओं ने अपने अपने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर नाम के आगे मैं हूं Modi Ka Parivaar जोड़ा है। इस कैंपेन को लेकर विपक्ष की नींद गायब हो गई है, क्योंकि 2019 के लोकसभा चुनाव से पहले BJP ने मैं भी चौकीदार कैंपेन चलाया था, जिससे विपक्ष का सुपड़ा साफ हो गया था। उस वक्त Rahul Gandhi ने चौकीदार चोर है का नारा दिया था, लेकिन BJP ने मैं भी चौकीदार कैंपेन से जवाब दिया था। वहीं इस बार 2024 के लोकसभा चुनाव से पहले Lalu Yadav ने PM Modi के परिवार को लेकर विवादित टिप्पणी की है। ऐसे में इस बार BJP ने मैं हूं Modi Ka Parivaar कैंपेन शुरू किया है। वहीं BJP के इस कैंपेन से विपक्ष में खलबली मच गई है। BJP के इस कैंपेन को लेकर विपक्ष को इतना डर है कि Rahul Gandhi समेत विपक्ष के कई नेताओं ने BJP पर निशाना साधा है। Rahul Gandhi ने BJP के मैं हूं Modi Ka Parivaar कैंपेन को लेकर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर अरबपति कारोबारी गौतम अडानी की तस्वीर को शेयर करते हुए लिखा है कि किसान कर्जदार, युवा बेरोजगार, मजदूर लाचार और देश लूट रहा है Modi का असली परिवार। वहीं Rahul Gandhi के अलावा कांग्रेस के दूसरे नेताओं ने BJP पर असल मुद्दे से ध्यान भटकाने के लिए ये अभियान चलाने का आरोप लगाया है। एक तस्वीर शेयर कर Supriya Shrinate ने लिखा है कि PM Modi इन परिवार पर अन्याय क्यों। वहीं Jairam Ramesh ने एक्स पर लिखा कि किसानों की हत्या, महिलाओं पर अत्याचार, यही है Modi का असली परिवार। इसके अलावा भी कांग्रेस के नेता BJP के इस मैं हूं Modi Ka Parivaar कैंपेन को लेकर सोशल मीडिया पर अपनी भड़ास निकाल रहे हैं। कांग्रेस के नेता समझ गए हैं कि इस बार भी BJP को बड़ा सियासी हथियार मिल गया है। Rahul Gandhi भूले नहीं होंगे कि कैसे उन्होंने 2019 के लोकसभा चुनाव में चौकीदार चोर है का नारा देकर गलती की थी। ऐसे में इस बार चुनाव से पहले ही युवराज और उनके करीबियों की बेचैनी बढ़ गई है। वहीं PM Modi ने Lalu Yadav के दिए बयान के जवाब में कहा कि आज अपने परिवार के लिए करप्शन करने वाले लोग मेरे परिवार के बारे में पूछ रहे हैं। PM Modi ने कहा है कि आज देश कह रहा है कि मैं हूं Modi Ka Parivaar. Bureau report, OMH news.
और भी वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं।